इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि gateway क्या होता है, router क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसको समझना, क्योंकि हम gateway और router को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। दोनों सेम ही टर्म है, मामूली सा डिफरेंस है, बट अभी हम करंट सिचुएशन में लेके चलेंगे, दोनों एक ही चीज़ है। कई बार हम उसको कुछ लोग router कह देते हैं, कुछ gateway कह देते हैं। तो पहले देखते हैं कि ये क्या होता है, तो इसकी थ्योरेटिकल पहले देखते हैं, फिर हम दो सिंपल एग्जांपल्स, एक सिंपल एग्जांपल लेंगे router की और फिर एक कम्प्लेक्स एग्जांपल लेंगे। router को समझाने के लिए मैं लेके चलता हूँ कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन जहाँ कॉलेज या यूनिवर्सिटी के अंदर तीन लैब्स हैं। पहले वाली लैब्स में क्या दिया हुआ है, हमने एक सौ बहत्तर चौबीस वाला नेटवर्क दे रखा है, दूसरी लैब में एक सौ बानवे एक सौ अठाठ वाला नेटवर्क दे रखा है, तीसरी लैब में हमने क्या कर रखा है, दस वाला नेटवर्क दे रखा है। फिर हम मतलब अपनी जो ये प्राइवेट लैब्स हैं उसमें क्या है, प्राइवेट address यूज़ कर रहे हैं। तो मैं लेके चल रहा हूँ कि तीनों लैब वन, लैब टू और लैब थ्री तीनों में क्या है, तीन तीन सिस्टम है। तो इन तीन सिस्टम का क्या है, इसका address एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दो है, इसका address एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट तीन है, एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट चार है। और मास्क हमने इसका two fifty five two fifty five zero point zero दे रखा है, जिसको हम स्लैश सिक्सटीन भी बोल देते हैं। तो अगर ये वाला मास्क दे रखा है तो नेटवर्क कौन सा हो जाएगा, एक सौ बहत्तर चौबीस हो जाएगा। होस्ट क्या हो जाएंगे, जीरो टू, जीरो थ्री और जीरो फोर। ठीक है, ये लैब वन है। तो ये जो कंप्यूटर्स है आपस में क्या करेंगे, कम्युनिकेट करेंगे, बीच में इनके hub या switch लगी हो सकती है। हमने देखा था कि पिछली वीडियोज़ में दोनों का क्या डिफरेंस है, दोनों में से कोई भी लोकल एरिया networking में यूज़ कर सकते हैं। फिर हमारे पास दूसरी लैब है जिसमें एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो पॉइंट जीरो नेटवर्क है। तो इसका जो हमने address ही दे रखे हैं एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो पॉइंट दो दे रखा है, इसका तीन दे रखा है, इसका चार दे रखा है, और मास्क तीन बारी टू फिफ्टी फाइव है, जिसको स्लैश ट्वेंटी फोर भी बोल देते हैं। अब क्योंकि मास्क तीन बारी ट्वेंटी फाइव है तो हमारा जो नेटवर्क क्या हो जाएगा, एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो हो जाएगा। होस्ट क्या हो जाएंगे आपके, दो तीन और चार। तो यहाँ पे हमने लिख रखा है कि दो और तीन चार हमारे होस्ट हैं और नेटवर्क एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो। और फिर क्योंकि पहले वाले address को हम हमेशा यूज़ नहीं कर सकते तो उसको नेटवर्क लेके चलते हैं, तो ये वाला हमारा नेटवर्क है। ये आपस में कम्युनिकेट करेंगे। अब हम तीसरी लैब भी ले लेते हैं कि जिसमें टेन वाली रेंज वाले हैं, address क्या दे रखा है, दस पॉइंट जीरो पॉइंट दो, दस point zero point zero point three, दस पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो। आपने एक ध्यान रखना है, आपने ऑब्जर्व किया होगा कि हमने एक से स्टार्ट नहीं किया है address, दो से कर रहे हैं। वो हम देखेंगे कि क्यों ऐसा हम करते हैं, क्यों ये रिकमेंडेड प्रैक्टिस है।
तो ये वाला नेटवर्क, ये जो हैं पीसीज वगैरह हैं या सिस्टम है, वो आपस में कम्युनिकेट करेंगे। और इसका मास्क हमने क्या दे रखा है, two fifty five zero point zero point zero. इसका मतलब नेटवर्क क्या हो गया, ये वाला हो गया। होस्ट क्या हो गया आपके पास, zero point zero point two, zero point zero point three, zero point four. तो ये हमारे पास लैब वन आपस में कम्युनिकेट करेंगे कंप्यूटर, ये आपस में कम्युनिकेट करेंगे, ये आपस में। अब तीनों का नेटवर्क क्या है, डिफरेंट है। इसका एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो है, इसका एक सौ बानवे एक सौ अठारह जीरो पॉइंट जीरो है, इसका दस पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो है। ठीक है, ये आपस में कम्युनिकेट नहीं करेंगे, ये इसके साथ नहीं करेगा, ये इसके साथ नहीं कम्युनिकेट करेगा। तो अब हमारे पास कितने नेटवर्क हैं, तीन नेटवर्क हो गए, एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो, एक सौ बानवे एक सौ अठारह जीरो पॉइंट जीरो, दस पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो। ये लैब्स आपस में तो कम्युनिकेट करेंगी उसके अंदर अंदर, मतलब लैब वन के सिस्टम आपस में, लैब टू के आपस में, लैब थ्री के। पर मैं है अब क्या चाहता हूँ कि lab one, lab two, lab three के सिस्टम आपस में भी कम्युनिकेट करें, कि ये वाला जो टू वाला सिस्टम है इसके साथ कम्युनिकेट करे, ये वाला सिस्टम इसके साथ भी कम्युनिकेट करे, ये वाला इसके। मीन मैं चाहता हूँ कि ये जो तीनों लैब हैं, तीनों कंप्यूटर्स लैब के जो सिस्टम्स हैं वो क्या करें, आपस में कम्युनिकेट करें। जब हमने डिफरेंट नेटवर्क्स वाली लैब होंगी तो उसको अगर कम्युनिकेट कराना है तो हमें क्या चाहिए होगा, router या gateway चाहिए होगा। तो आपने एक सिंपल फॉर्म में लेके जाना है कि अगर तीन नेटवर्क हैं तो हमें क्या चाहिए, एक router ऐसा चाहिए जिसके अंदर तीन इंटरफेस हों। तो हम लेके चल रहे हैं कि ये router ध्यान रखना है, सिस्को का भी हो सकता है, विंडोज सिस्टम को भी router बना सकते हैं, लाइनक्स को भी हम router बना सकते हैं, पर हम अपनी एग्जांपल्स में क्या है कि सिस्को के router को यूज़ करके देखेंगे। तो फिर हमने क्या करना है कि हम एक लेके चलते हैं कि router है, हालांकि ये router के रिप्रेजेंटेशन नहीं, हमने जैसे ही ऐसे शो कर दिया डायग्राम, ठीक है, कि अब हमारे पास तीन नेटवर्क है तो हम एक router ले लेंगे जिसके अंदर तीन इंटरफेसेस ले लेंगे। सपोज ये जो इंटरफेस है इसका नाम ई टी एच जीरो है, ई टी एच वन है, ई टी एच टू है। जनरली जो लिनक्स वाले सिस्टम्स होते हैं अगर उनको हम router बनाते हैं तो वहाँ पे जो लैन कार्ड्स उसके address क्या होते हैं, E T H zero, E T H one, E T H two S करके होते हैं। अब ध्यान रखना है ये जो हमने ई टी एच जीरो है इसको इसकी जो hub या switch होगी उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, ये जो ई टी एच वन है इसको इसकी hub या switch के साथ कनेक्ट कर देंगे, ये जो है ई टी एच टू है इसको इसकी hub या switch के साथ कम्युनिकेट कर। address ध्यान से देना है आपने, ये इसको क्योंकि ये इस लैब के साथ लिंक है तो इसको आपने पहले वाला address दे देना है। ज़्यादातर क्या है कि ये रिकमेंडेड है कि आप पहले वाला दो या लास्ट वाला, लास्ट वाला ब्रॉडकास्ट होता है उससे पहले वाला। तो रिकमेंडेड प्रैक्टिस है कि router को जब आपने address देना है एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट एक वाला देना है या एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दो सौ चौरंजा वाला देना है। तो हम रिकमेंडेड प्रैक्टिस फॉलो कर रहे हैं कि इसको एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट वन दे रहे हैं ताकि क्या हो कि ये वाला इसके साथ कम्युनिकेट कर सके।
तो भी इसको क्या देंगे, इसके हिसाब से होगा एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो पॉइंट वन। तो क्या होगा, ये और ये इंटरफेस क्या है आपस में कम्युनिकेट करेंगे, और इसको क्या देंगे ten point zero point zero one. तो इससे क्या होगा, ये और ये आपस में कम्युनिकेट करेंगे। और उसके बाद हम क्या कर देंगे, इसकी राउटिंग फंक्शनैलिटी ऑन कर देंगे। अब जैसे ही राउटिंग फंक्शनैलिटी ऑन करेंगे तो क्या होगा, एक राउटिंग टेबल बनाएगा। router हमेशा क्या करेगा, राउटिंग टेबल बनाएगा। switch क्या करता होता है, अपना mac address table बनाता होता है। hub कोई ऐसा टेबल नहीं बनाते। अब उस राउटिंग टेबल के अंदर होगा क्या कि भाई नेटवर्क एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो वो कहाँ पे है, किसके थ्रू, अगर किसी ने जाना है, सपोज इसने जाना है, तो अगर इसके अंदर जाना है तो कहाँ से जाएगा, ई टी एच जीरो के। तो यहाँ पे वो बता देता है किसके थ्रू आप जा सकते हो। और फिर ये इन सब के लिए अगर इन्होंने कहीं से बाहर जाना है तो उसके लिए रास्ता कौन सा है, ये वाला रास्ता है। इसलिए जो रास्ता होगा उसी को हम क्या बोल देते होते हैं, router या gateway बोल देते हैं। तो इसका मतलब इस लैब के लिए हमारे पास gateway क्या हो गया, ये ई टी एच जीरो है जिसका address एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट वन है, वो उसके लिए gateway हो गया, या router का address हो गया। इसके लिए क्या हो जाएगा, इन्होंने अगर इधर जाना है या इधर जाना है उसके लिए किस इंटरफेस से, इस इंटरफेस से निकलना पड़ेगा। ये gateway हो गया, ये रास्ता हो गया। जो अगर आप किसी रूम में बैठे हो उसका जो डोर है उससे बाहर निकलोगे वो डोर आपका router या gateway हो गया। तो ये यहाँ से हमें क्या है कि ये यहाँ से बाहर निकलेंगे तो इस नेटवर्क का gateway क्या होगा, ये वाला हो गया एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो पॉइंट वन। और इसका gateway क्या हो जाएगा, क्योंकि ये वाला नेटवर्क क्या है, ये दस वाला नेटवर्क है, इस इन्होंने इधर एक सौ बानवे वाले में जाना है या एक सौ बहत्तर में जाना है, तो इसको कहाँ से निकलना पड़ेगा, तो जहाँ से सिस्टम्स को बाहर निकल के दूसरों में जाना पड़े वो उनके लिए क्या gateway हो जाता है। इसके लिए gateway क्या हो गया दस point zero point zero point one. तो ये हम इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया कि ये नेटवर्क है, ये होस्ट है, ये gateway है, इसके अंदर ये नेटवर्क है, ये होस्ट है, ये gateway है, ये नेटवर्क है, होस्ट है, gateway है। अब सपोज एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दो क्या करना चाहता है, एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट चार से कम्युनिकेट करता है। तो ये क्या करेगा, पहले ब्रॉडकास्ट करेगा, उससे पूछेगा भी तुम्हारे में से एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट चार क्या है। तो ध्यान रखना ये ब्रॉडकास्ट इधर भी जाएगा, इधर भी जाएगा, इधर। router क्या देखता होता है, router देखता होता है किस नेटवर्क से आया है, एक सौ बहत्तर चौबीस से आया है जीरो पॉइंट जीरो से, जा कहाँ रहा है एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो पे, तो वहाँ पे ही उतार देगा इसको, यहाँ नहीं जाने देगा, तो ये इधर ही रह जाएगा ट्रैफिक। ठीक है, सपोज अब एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दो से दस पॉइंट ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू पे जाना है। अब क्या होगा, पहले के इसको अगर आपने रियल लाइफ में समझना है कि सपोज मैं मोगा के बस अड्डे पे बैठा हूँ और मैं बस में बैठ जाता हूँ किसी में, जब कंडक्टर आता है मैं वो पूछता है भी कहाँ जाना है। अब ध्यान रखना मैं मोगा में बैठा हूँ, मैं उसको कहता हूँ मोगा में जाना है, वो क्या करेगा मेरे को नीचे उतार देगा। हालांकि ये एग्जांपल सारे शहर के लिए वैलिड नहीं है, हैं चंडीगढ़ में आप लोकल भी जा सकते हो, तो वो यहाँ पे उतार देगा। तो इस केस में क्या है कि ये ट्रैफिक इधर रहेगा, इधर वाला ट्रैफिक इधर रहेगा, इधर वाला ट्रैफिक। तो router क्या करता है, आपका जो gateway है वो आइसोलेट भी करता है ट्रैफिक। अब हम लेके चलते हैं दूसरी एग्जांपल एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दो से हम क्या करना चाहते हैं, दस point zero point zero point two पे जाना चाहते हैं। तो भाई फिर ये इधर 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 जाएगा, ब्रॉडकास्ट होके इधर जाएगा। तो अब router चेक करेगा भी कहाँ से आया है, एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो मोगा से आया है, ठीक है। अब जाना कहाँ है, इस केस में वो जाने वाला नेटवर्क चेंज चेक करेगा, दस point zero point zero point zero है, तो वो अपनी राउटिंग टेबल को कंसल्ट करेगा कि भी पैकेट जो है एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो पे आया है, जाना कहाँ चाहता है, वो क्या जाना चाहता है, दस पे जाना चाहता है। तो क्योंकि एक सौ बहत्तर से है तो क्या है कि ये पैकेट अब यहाँ पे पहुँचेगा, तो इसने भेजना router ने कहाँ पे है, दस पे भेजना है, तो दस का इंटरफेस क्या है, ए टी एच जीरो, तो ये यहाँ से भेज देगा। अगर एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दो से एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो जाना है तो फिर वो चेक करेगा कि एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट जीरो जो हमारा सोर्स नेटवर्क है, जाना कहाँ है, यहाँ जाना है, उसका नेटवर्क क्या है, एक सौ बानवे एक सौ अठाठ जीरो पॉइंट जीरो, तो वे फिर अपने नेटवर्क को चेक करेगा राउटिंग टेबल को, उससे पता लग जाएगा ए टी वन, तो ये router के पास जो ट्रैफिक होगा यहाँ पे भेज देगा वो। तो ध्यान रखना इसको अगर हम रियल लाइफ पे लेके ले कि मैं बोगा बस अड्डे पे बैठा हूँ, तो कंडक्टर पूछता है कहाँ जाना है, तो मैं कहूँगा लुधियाना जाना है, फिर वो मेरे को जाने देगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना कि इन सब के लिए gateway ये वाला हो गया, इन सब के लिए gateway ये हो गया, इन सब के लिए gateway हो गया। और राउटिंग के अंदर जो होता है ध्यान रखना हमेशा राउटिंग टेबल होता है। तो इसकी हम अगले वीडियोस में पहले एक बड़ी सिंपल सी एग्जांपल देंगे राउटिंग की, फिर इसी को हम क्या करके देखेंगे, बना के देखेंगे पैकेट ट्रेसर में। सब एग्जांपल्स को हम क्या कर रहे हैं, क्योंकि इतने सिस्टम फिजिकली जहाँ इतनी वी एम्स बनाना बहुत मुश्किल है, तो हम ये सारी एग्जांपल्स क्या लेके जा रहे हैं router. तो ध्यान रखना router को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, कि जिस रास्ते से आप बाहर निकलोगे वो आपका gateway होगा। मैं अगर अपने रूम में बैठा हूँ, किसी और रूम में जाना हूँ, जब मेरे को दूसरे रूम में जाना है तो मेरे लिए मेरा जो डोर है वही gateway है। दूसरे पर्सन का जो रूम है उसका जो दरवाज़ा है उसके लिए वो gateway है। तो इस नेटवर्क के लिए ये वाला gateway है, इस नेटवर्क के लिए ये gateway है, इस नेटवर्क के लिए। ये लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, उनको लगता है कि सारी जो लैब्स हैं डिफरेंट उनका सबका gateway एक है, ऐसा नहीं होता है। तो आपने कैसे एड्रेसिंग की है उसी के हिसाब से। हाँ, अगर आपने सबके address सेम ही दे रखे होते तो फिर हमें router को अलग जगह रखना पड़ता था, उस केस में जो राउटिंग सबके लिए सेम होता। पर हम इस एग्जांपल के हिसाब से लेकर चल रहे हैं, तीनों लैब्स का जो gateway या router का address है वो क्या सेम होगा। तो इसको अगर हमने ये कंडेंस करके लिखा है कि क्या gateway या router है, लैब वन के अंदर क्या एड्रेसेस हैं, नेटवर्क क्या हो गया, होस्ट क्या हो गया, लैब टू का क्या एड्रेसेस हैं, मास्क क्या है, नेटवर्क क्या है, तो इसको समराइज़ करके लिखा हुआ है। तो ये हमारा अगली वीडियोस में हम इसकी डेमो देखते हैं।